वेल हेलो वाइस कैसे हैं आप सब और आज इस वीडिवे आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है तो आज आप लोग लिए बिल्कुल ऐसे जबरदस फाले टेक अपडेट लेके आगया हूं टेक रिकाप के फोर्त एपिसोड में तो यार आज जो है संडे है तो भाई फड़ फाइफ और फाइफ टी के ओनर्स है ना उन लोगो ऑक्षिजन ओएस 9.0.5 का अपडेट मिलना स्टार्ट हो गया है विद्स स्यूरिटी पैच एप्रिल का तो भाई यह चीज बढ़ी आए कि अब आप लोग अगर वन प्लस फाइफ और फाइफ यूस कर तो आप लोग को जाएगा नेक्स अब्रीट की बात करूं बंप्लस 7 को लेकर आठाथा बाइं बन प्लस 7 प्रोज्व है लॉंच अने वाले इनक अंदर प्रो और 7 दो मॉडल आने वाले और शायद मेरे को लगता है कि 5G मॉडल भी आने वाला है अब पता निए वाले वह प्ता है नहीं आत ओले डिस्प्लेय होगी इस बार लाइक पड़िया जैसे होती है उनकी और इस बार स्क्रीन जोगी बिल्कुल नौचलेस होगी वह फोन काफी इनोवेशन वाला होने वाला है कलर सका अच्छा आने वाले बड़ प्राइस जो और और बढ़ने वाला है जो कर सबसे गलत बात यह चीज है जो कि वन प्लस सेवन के साथ हो रही है और जो कि मुझे सही भी लगी और रियल मी 3 प्रो आप लोगो पता है लॉँच हो गया पिछले हफते वह अच्छा रहा साइज साथ आप लोग पता है रेडमी ने अपना सेवन लांच कर रहे जो कि मुझे परसनली काफी पसंदार डिवाइस वहलों सातर रहार की रिंज के अंदर आपको काफी अच्छी डिवाइस वह मिल रहे हैं तो बेसिकली आप लोग बता है रेडमी 7 और रेडमी वाइट 3 काफी अच्छी डिवाइस निकाले है शौमी ने मिरको उनकी बिल्ट कॉलिटी सही लगी मिलें द दर आप लोगों इतना कुछ मिल रहा है वह अच्छा फोन है और काफी लोगों ने कवर नहीं करा वह तो यार मिरको लगत था कवर क्यों नहीं करा मिरको समय नहीं आया जैसे एक डेडिकेट टाइप मैं भी नहीं करना बट यह क्यों काफी पसंद आया देखते हैं अगर र सबसे बड़ा दुख यह लगा हमारे लिए 11 साल कुछ भी नहीं था अभी तो पता नहीं कुछ इतना कुछ बचा यार सीरीज को और आगे बढ़ाओ इतना जल्दी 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 बनावे फेस्टू था या फेस्ट्री था डोंट नो फेस्ट्री था श्यार क्या यार सब लोग मेरे को अचाहिन लगा मेरे को पर्सनली पसंद नहीं आया लेकि मैं से बहुत चीदी और बात के लिए आगे होने वाल चीज़ों के बाले पर रियल्मी एक नहीं डिवाइस लेके आने वाला चैना के अंदर जो की फ्लैक्शिप लेवल की आपको स्प्र आने वाले हैं अब मैं जो एक साइडियू की सीच के लिए वह यह है कि रियल्मी क्या आप लोगता है एक ऐसा प्रोसेसर अब जो एक फ्लैक्शिप टाइप सोफोन इंडिया में लाउंच करेगा मुझे पता नहीं है नहीं होप सी आरी कि कुछ ना कुछ जो है रियल्मी सो लोगों तो कॉम्पेटिशन पसंद है कि प्राइस कम होता है और स्मार्टफून का उस्ते मज़ा जाएगा और हाँ ओपो का एफ 11 प्रो भी जो है लॉन्च हो गया है एक एडिशन के अंदर तो 27,990 रुपे के अंदर मिल रहा है आप लोगो लेगी है मैं सच्छी पता पर कि अधार कवर कुछ आप कवर अपको सब्सक्राइब से आप लोगों तो यह रहा है इंपिनीक्स का स्मार्ट प्लस जो की मेरे पास स्मार्ट फोन आया था जाए था जाए विद्द ब्रस तो आप लोगो दिखा जाता हूं अब आप बनाओ तो इसलिए मैंने रखा वह इसको पर कुछ भी काम निकर रहा हूं बड़ जैसी में रूपरमेशन मिलती है वीडियो बनाऊगा काफी सब्सक्राइब मुझे थीक है रही है तो आप से अब वीडियो अच्छा लगा और एटल ने अरक वाइट लिए सब्सक्राइब के साथ है यहार आप लोगों बताना चाहिए मेरा करतव्य है तो इसमें क्या है प्राइंग्नम 3GB & 6GB of 3G & 4D अब यह डेटा के वाइस है और टैन फ्री नैशनल सम्सक्राइब बात कुरिया पर और जो चीज़ें हुई है मलाब होने वाली है वह यह है एक त जो है इंडिया में लांच करने वाला है पुरना नेया स्मार्टफोन जिसके अंदर की स्मार्टफोन प्रोसेजर हो सकता है तो शाहिए क्या होता है क्या वह मिए बच्छा पूरा मस्सा अपिसोड अगर आपको पसना होगा तो लाइक कर देना वीडियो को चैनल को सकते हैं दोरा मस्तर इंडियो को चैनल को वाला है तो जाहिए को आपको एजिए आपको शेख लिए में रुटा में दिए झाला मुटना के जिए जिए पुटना जिए चुर लिए 50 इस बीड़ी ताम